जिले में पिछले कई दिनों से सोने के गहने पहने हुई महिलाओं को बरगलाकर गहने ऐंठने वाली महिला टोली को सीताबर्डी पुलिस और क्राइम ब्रांच यूनिट तीन ने कार्रवाई कर गिरफ्तार कर लिया है। जानकारी है कि यह टोली शहर से फरार होने की फिराक में थी। झांसा देकर गहने उड़ाने वाली महिलाओं की टोली से छह सदस्य पुलिस के हत्थे चढ़े हैं। सीताबर्डी तथा क्राइम ब्रांच के यूनिट चार ने शहर से फरार होने के पहले उन्हें पकड़ लिया। उनसे पांच मामलों का खुलासा हुआ है। गिरफ्तार आरोपी पूजा नरेश सोलंकी, रत्नी सीताराम राठौड़, गोपीबाई जीवतलाल सोलंकी, पारो जीतू परमार, हरीश बाबूलाल डाबी तथा अरुण अर्जुन परमार है। सभी दिल्ली के रघुवीर नगर में रहते हैं। उनके दो साथी फरार हैं। गिरफ्तार आरोपी पेशेवर अपराधी हैं। वह अलग अलग शहरों में घूमकर वारदातों को अंजाम देते हैं।
कुल अभी इसमें अपने पास छः महिला और दो पुरुष, छः आरोपी अभी अरेस्ट है अपने पास, ताबे में है। और इसमें दो महिला और एक पुरुष जो इनके साथ शामिल थे उनको पकड़ना बाकी है। इन्होंने अभी जो हाल ही में पिछले 15, 20, 25 दिनों में देखेंगे तो नंदनवन, कामठी, कोराडी और कल का पांचपावली का इंसिडेंट, ऐसे चार थानों के अंतर्गत ये गुने किए हैं। और इसमें इनका मोडस यही था कि लोगों को यानी बताने का कि भी अगले सामने वाले के पास बहुत पैसे हैं और अपन आधे आधे बांट लेंगे उसको कुछ बोल के, इस प्रकार से वो उनको अप्रोच होते थे। और फिर उनको अप्रोच होने के बाद ये हमारी बैग है, ये तुम्हारा निकाल के सब तुम्हारे पास जो भी गहने हैं वो एक रुमाल में बांध के उसमें रख दो, अपन उसके पास से पैसे लेके आधे आधे बांट लेंगे, इस प्रकार का उनका मोडस था। ये टोटल अभी छः लोग पकड़े गए, जिसमें चार महिला और दो पुरुष है। ये सभी रहने वाले हैं दिल्ली के, और इसमें अभी दो महिला और दो पुरुष का अभी पकड़ना बाकी है पुलिस की तरफ से। और ये सभी टोली में जो है बाकायदा किराए से रूम रह के, टोली अजनी में किराए के रूम रह के रहे। अभी जो हमारे पास रिकवरी हुई है कुल पाँच तोले सौ ग्राम के गहने हैं सोने के, कुछ कैश है पच्चीस छब्बीस हज़ार और कुछ मोबाइल, तीन चार मोबाइल फ़ोन है, ऐसा करीबन छः लाख रुपए की रिकवरी है।
जानकारी मिली है कि यह महिलाएं दिन भर घूमकर उम्रदराज महिलाओं को फांसते हैं। उन्हें नोटों का बंडल दिखाकर उसे एटीएम में जमा करने, गहने खरीदने अथवा दान देने जैसे झांसे देकर बातचीत में उलझा देती हैं। इसके बाद गहने रुमाल में बांधकर रखने का बताकर हाथ की चालाकी से गायब कर देती है। इस टोली ने गत दिनों कुराडी, कामठी, पांचपावली, धंतोली, नंदनवन आदि थाना परिसर में वारदात को अंजाम दिया है। आरोपियों से पूछताछ करने पर उन्होंने पांच वारदात को अंजाम देना कबूल किया है। इसके बाद उन्हें हिरासत में लेकर तेईस हजार नकदी, तीन लाख का सोना तथा कपड़े बरामद किए गए हैं। फिलहाल पुलिस आगे की कार्रवाई कर रही है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ प्रकाश शुंकरवार की रिपोर्ट।